Hello students, welcome to CUET Hindi medium channel. मैं रोशन सर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं इस चैनल पे। और आज बच्चों हम एक नए चैप्टर का One Shot करेंगे, जिस चैप्टर का नाम आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। ये जो चैप्टर है ये आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और चैप्टर का नाम है प्रकाश का अपवर्तन। इस प्रकाश के अपवर्तन नामक चैप्टर से आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी और पूरा One Shot के माध्यम से आप इस पूरे चैप्टर के ओवरव्यू को अच्छे से समझ पाओगे और लास्ट में हम इस चैप्टर के कुछ एमसीक्यूज क्वेश्चंस भी करेंगे। सो, आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को और इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ बेसिक बातें हम समझते हैं। देखिए मैं ओवरव्यू थोड़ा सा दे देता हूं कि आज का हमारा सेशन किस तरीके से होने वाला है, तो आप बस एक बार समझ जाइए। देखिए जितनी भी टॉपिक्स हैं आपके पूरे सब मतलब इस चैप्टर में, उन सभी टॉपिक्स को हम समझेंगे, डिटेल में नहीं समझेंगे क्योंकि अब टाइम भी नहीं है डिटेल में समझने का। हम topic by topic, line by line, जिस लाइन से क्वेश्चंस बनेगा उस लाइन से हम रेड कलर के हेडिंग से आपको बता देंगे कि इस लाइन को आपको याद रख लेना है और ऊपर ऊपर सॉल्व करते हुए, ऊपर ऊपर समझते हुए निकलेंगे। और साथ ही साथ लास्ट में जो आपके cuet एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनेगा उन सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो आज की ये वीडियो देखने के बाद आपका पूरा कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा, जल्दी जल्दी रिवाइज भी हो जाएगा और आप इस चैप्टर के क्वेश्चंस भी करना सीख जाओगे। सो स्टार्ट करते हैं बच्चों और सबसे पहला टॉपिक पढ़ते हैं। पहला टॉपिक है प्रकाश एवं प्रकाश स्रोत। आप सभी जानते हैं स्टार्टिंग में बच्चों क्लास टेंथ में आपने बेसिक पढ़ा होगा कि प्रकाश क्या है। तो भाई प्रकाश एक प्रकार की एनर्जी है, एक प्रकार की ऊर्जा है, जो ऊर्जा हमारे दृष्टि ज्ञान को जागृत करता है। कि मतलब कोई भी चीज़ हमें दिखाई दे रही है तो वो प्रकाश के कारण ही दिखाई दे रही है। अगर प्रकाश नहीं रहे, अगर मैं इस रूम की सारी लाइटें बंद कर दूं तो ना आप मुझे देख पाएंगे, ना आप स्क्रीन पे लिखी कोई चीज़ देख पाएंगे, क्योंकि ये सभी लाइट से दिख रही हैं। तो प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जो हमारे आंखों पर दृष्टि संवेदना उत्पन्न करती है। इसकी सहायता से ही हमें वस्तु दिखाई देती है। तो ये तो ही बेसिक बातें जो आपको याद रखना है, ठीक है। प्रकाश के गुण से संबंधित आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है और किस तरीके से बन सकता है मैं बताऊंगा। तो सबसे पहला पॉइंट आपका कह रहा है कि प्रकाश स्वयं अदृश्य होता है परंतु उसकी उपस्थिति में वस्तुएं दिखाई देती हैं, जो कि बात बिल्कुल सही है। जिस तरीके से ऑक्सीजन को आप देख नहीं सकते, बट ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही आप सांस ले पाते हो, उसी तरीके से प्रकाश हमें दिखती नहीं है बच्चों, हमें तो वस्तुएं दिख रही हैं। हमें अगर आप कहेंगे कि अरे ये रहा प्रकाश, तो ये प्रकाश कहाँ है, ये तो मार्कर है, ये रहा प्रकाश सर, ये हाथ में पकड़ लिया मैंने, अरे तो ये हाथ है, प्रकाश थोड़ी है। तो प्रकाश की उपस्थिति में हमें चीजें दिखाई देती है बच्चों, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट लाइन है, इससे क्वेश्चन बन भी सकता है, नहीं भी बन सकता है कि प्रकाश को क्या हम देख सकते हैं, तो यस और नो ऐसे टाइप का क्वेश्चन बनेगा। उसके बाद से प्रकाश के संचरण हेतु किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, प्रकाश निर्वात में भी गमन कर सकता है। तो क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि प्रकाश कौन सी तरंग है, तो आपको बताना है प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग होती है और प्रकाश की प्रकृति अनुप्रस्थ होती है। ये दो पॉइंट आप यहाँ पे लिख सकते हैं और दोनों पॉइंट से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। ओके, प्रकाश जो गमन करता है यानी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है या ट्रेवल करता है, वो विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में चलता है। तो क्वेश्चन पूछेगा कि प्रकाश किस रूप में चलता है, तो प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में चलता है। अब बात आती है प्रतिबिंब। तो प्रतिबिंब क्या होता है कि जब किसी वस्तु से चलने वाली किरणें कोई भी दर्पण या कोई भी लेंस से टकराने के बाद या परावर्तन या अपवर्तन के पश्चात अगर दो किरणें, कम से कम दो किरणें एक दूसरे को कट करती हैं, तो जहां पे वो दो किरणें अपवर्तन या परावर्तन के पश्चात एक दूसरे को कट करेंगी, वहीं पे उस वस्तु का छाया यानी उस वस्तु का प्रतिबिंब बनेगा, ठीक है। प्रतिबिंब बेसिकली बच्चों दो प्रकार के होते हैं, एक तो वास्तविक और दूसरा आभासी, ठीक है। वास्तविक प्रतिबिंब में किरणें वास्तव में एक दूसरे को टच करती हैं, कट करती हैं, और आभासी प्रतिबिंब में क्या होता है कि आभासी प्रतिबिंब में हमें लगता है कि वो किरणें एक दूसरे को कट कर रही होंगी, लेकिन वास्तव में नहीं करती, ठीक है। दो बातें आपको यहाँ से सीखने को मिली। यहाँ पे जो मैंने बताया वही लिखा है कि एक वास्तविक प्रतिबिंब होता है और एक आभासी प्रतिबिंब होता है, ठीक है। प्रकाश का अपवर्तन अब, अब हम समझते हैं। तो प्रकाश के अपवर्तन के लिए एक चित्र मैं आपके स्क्रीन पर रखता हूँ, देखिए। प्रकाश के अपवर्तन के लिए सबसे पहले तो आप ये याद रखिए कि दो माध्यम का होना जरूरी है। तो क्वेश्चन यहां से बन सकता है कि बताइए प्रकाश के अपवर्तन के लिए आ, क्या जरूरी है, सबसे जरूरी क्या है? तो दो माध्यम होना चाहिए, दो माध्यम, प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाना चाहिए सबसे पहले तो, और दो माध्यम होना चाहिए। जैसे एक विरल माध्यम ऊपर है और सघन माध्यम बच्चों नीचे है। विरल माध्यम को मान लेते हैं कि वायु है और सघन मतलब बहुत ज़्यादा डेंस, तो डेंस है एक कांच। अब हो क्या रहा है कि प्रकाश इस ओ स्रोत से आ रही है, तो जब प्रकाश किसी एक माध्यम से चल के दूसरे माध्यम में आती है तो जिस यहाँ पे ये क्या होता है, ये एक तल होता है, तो इस तल पर टकराने पर प्रकाश अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, यानी इधर डाइवर्ट हो जाती है, जाती सीधे, लेकिन चूंकि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जा रही है तो इसका वेग, इसकी तरंग दैर्ध्य सब कुछ बदल जाता है आवृत्ति को छोड़ के, तो ये विचलित हो जाती है, वह डाइवर्ट हो जाती है अपने मार्ग से, और ऐसी स्थिति में क्या हो जाता है, इसी घटना को हम कहते हैं क्या, अपवर्तन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जब प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो अभिलंब, ये जो आपको दिख रहा है काल्पनिक, ये एक डैश डैश लाइन, ये अभिलंब है, ये काल्पनिक रेखा होती है, तो ये अभिलंब की तरफ झुक जाती है। और जब प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो अभिलंब से दूर हट जाती है। तो दो पॉइंट यहाँ से भी क्लियर होना चाहिए। और प्रकाश का अपवर्तन क्या है भाई? तो प्रकाश का अपवर्तन यह है कि जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने मार्ग से विचलित हो जाती है और इसी घटना को हम प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। ठीक है, आपतन कोण क्या होता है? इस अभिलंब और आपतित किरण के बीच का कोण होता है आई। और ये अपवर्तन कोण क्या होता है? ये अपवर्तित किरण और अभिलंब के बीच का कोण को हम कहते हैं अपवर्तन कोण। दोनों बात समझ आई? बहुत ही बढ़िया बच्चों, इतनी बात अगर समझ आ गई है तो इसमें इतना ही आपको तैयार रखना है। उसके बाद आपको ये याद रखना है बच्चों कि अपवर्तन जो होता है ना, इसके दो नियम हैं। जिस तरीके से आपने परावर्तन के दो नियम पढ़े थे, वैसे ही यहाँ पे आपको अपवर्तन के दो नियम पढ़ने हैं। जो सबसे पहला नियम है वो बहुत आसान है कि ये जो किरण है आपतित किरण, और ये आपतन बिंदु पर खींचा गया ये जो ये जो अभिलंब है बच्चों, ये डैश डैश वाली लाइन, और और एक और है जो अपवर्तित किरण है, ये जो अपवर्तित हो रही है वो, ये तीनों एक ही तल में होते हैं, यानी इसी तल में जो है वो तीनों का केंद्र बिंदु होता है, ये तीनों एक ही तल में होते हैं। तो यह है पहला नियम। और दूसरा नियम क्या है? आपतन कोण की ज्या आई, साइन आई और अपवर्तन कोण की ज्या साइन are का अनुपात एक नियतांक होता है, यानी साइन आई बटा साइन आर बराबर नियतांक, या फिर आप यहाँ पे अपवर्तनांक एन लिख सकते हैं। ठीक है, क्योंकि यही नियतांक अपवर्तनांक कहलाता है। और इस नियम को हम स्नेल का नियम कहते हैं। तो यहाँ से एक क्वेश्चन बन सकता है कि प्रकाश के अपवर्तन के किस नियम को हम स्नेल का नियम कहते हैं। तो यहाँ से रोशन सर की बच्चों क्लास लिए रहेंगे तभी तो आप बता पाएंगे कि हाँ सर, स्नेल के नियम को अपवर्तन का दूसरा नियम कहते हैं। और स्नेल का नियम क्या है? साइन आई बटा साइन आर बराबर अपवर्तनांक एन बराबर we one बटा we to बराबर लेमडा वन बटा लेमडा टू, और आवृत्ति और लेमडा, आवृत्ति और तरंगदैर्ध्य में उल्टा संबंध होता है तो लेमडा वन बटा लेमडा टू बराबर एन टू बटा एन वन। ये पॉइंट आप याद रखेंगे। ठीक है, तो ये फॉर्मूला का यूज हम न्यूमेरिकल सॉल्व करते समय करेंगे। एक बार नीचे मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, इसको बच्चों आप याद रख लीजिएगा कि साइन आई बटा साइन आर बराबर साइन आई बटा साइन आर बराबर we one बटा we to, ये वेगों का अनुपात है, ये तरंग दैर्ध्यों का अनुपात है लेमडा वन बटा लेमडा टू, और ये आवृत्ति का अनुपात है एन टू बटा एन वन। याद रखेंगे बच्चों, बराबर एन होता है अपवर्तनांक।
ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये दोनों तीनों चारों पॉइंट आपको याद रखने हैं। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। आज एकदम One Shot मतलब क्या होता है बच्चों, जल्दी जल्दी सारी चीज़ें सीख लिया जाए, उस चैप्टर में क्या क्या इंपॉर्टेंट है, और उसके बाद हम लोग क्वेश्चन आंसर्स की तरफ चला जाए। तो इतनी बातें सबको समझ आई तो बताइए। अब जब समझ ही आ गई है तो अब हम जो और पॉइंट हैं उनको एक बार अच्छे से देख लेते हैं। तो देखिए जो V1 V2 मैंने बताया क्या है, प्रथम और द्वितीय माध्यम में प्रकाश किरण की आवृत्ति, ठीक है, और ये N1 और N2 अपवर्तनांक है, और ये जो लेमडा वन लेमडा टू है तरंग दैर्ध्य है पहले और दूसरे माध्यम में। तो यहाँ पे अपवर्तनांक n बराबर क्या होता है, c बटा v। एक और फॉर्मूला याद रखेंगे, n बराबर c बटा v, यानी अपवर्तनांक बराबर क्या हो जाएगा बच्चों, निर्वात में प्रकाश की चाल बटे में माध्यम में प्रकाश की चाल, बराबर में लेमडा जीरो बटे में लेमडा आप कर सकते हैं, ठीक है। जहां लेमडा जीरो क्या है, वायु और निर्वात में प्रकाश किरण की तरंग दैर्ध्य, और लेमडा क्या है, माध्यम में प्रकाश किरण की तरंग दैर्ध्य। ये पॉइंट आप याद रखेंगे। अच्छा, प्रकाश की उत्क्रमणीयता का सिद्धांत आपसे पूछता है, तो इसमें आपको ये याद रखना है कि जो उत्क्रमणीयता का सिद्धांत है वो ये कहता है कि पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक जो होता है वो एक बटा होता है दूसरे माध्यम के सापेक्ष पहले माध्यम के अपवर्तनांक के, ठीक है। तो ये फॉर्मूला बच्चों, फॉर्मूले से क्वेश्चंस काफी बनेगा। अच्छा, यहाँ पे आप अगर देख सकते हैं कि अगर तीन माध्यम हो, एक दो तीन, तीनों को निरूपित करें अगर हम, तो दूसरे माध्यम के सापेक्ष तीसरे माध्यम का जो अपवर्तनांक होगा वो पहले माध्यम के सापेक्ष तीसरे माध्यम के अपवर्तनांक और पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम के अपवर्तनांक के अनुपात के बराबर होगा, ठीक है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है बच्चों। अब देखिए उसी तरीके से अगर कांच का पानी के सापेक्ष अपवर्तनांक ज्ञात करें तो कांच का आप देख सकते हैं पानी के सापेक्ष अपवर्तनांक डब्ल्यू एन जी, तो जो जी होता है, जो लास्ट वाला होता है वो ऊपर चला जाता है, तो ए एन जी ऊपर और ए एन डब्ल्यू नीचे, ठीक है। तो यानी कि जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक बराबर वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक और बटे में जल के वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक। फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है बच्चों, इससे रिलेटेड जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे डिटेल में आपको समझ आएगा वहीं पे, ठीक है। सबकी बारे में बताया गया है कि ए एन जी क्या है, तो यहाँ पे वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक है, ठीक है। ए एन डब्ल्यू क्या है, तो पानी का वायु के सापेक्ष अपवर्तनांक है। डब्ल्यू एन जी क्या है, तो कांच का पानी के सापेक्ष अपवर्तनांक है। इस ये सब चीज़ें हैं। एक चीज़ जो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये नोट पॉइंट जितने भी होते हैं ना, ये क्वेश्चन बनाते हैं और बहुत सारे बच्चे इसको इग्नोर इसलिए कर देते हैं, वो सोचते हैं क्या, वो बच्चे ये सोचते हैं कि अरे भाई ये जो है वो नोट दिया गया है, एक छोटा सा तो दिया गया है, तो ये नहीं पूछेगा, लेकिन एग्जामिनर का ध्यान यहीं पे जाता है। अब देखिए क्वेश्चन यहाँ से कितने निकलेंगे। वायु का अपवर्तनांक सबसे कम तथा हीरे का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। तो क्वेश्चन दे देगा कि किसका अपवर्तनांक सबसे कम होता है, चार ऑप्शन दे देगा, पानी, वायु, हीरा, इनमें से कोई नहीं। तो आप जानते हैं कि वायु का अपवर्तनांक क्या होता है, सबसे कम, जो कि होता है कितना, एक। और हीरे का अपवर्तनांक कितना होता है, दो दशमलव चार चार। तो ये पूछ देता है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अपवर्तन में प्रकाश का आयाम और तीव्रता, जब भी अपवर्तन की घटना होती है बच्चों तो प्रकाश का आयाम, प्रकाश की तीव्रता, प्रकाश की चाल, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य सब कुछ बदल जाता है, बस एक चीज को छोड़ के, तो वो है, वो क्या है, आवृत्ति। तो क्वेश्चन पूछता है कि जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो क्या नहीं बदलता है। तो अगर बच्चों आप रोशन सर के क्लास में ये लेक्चर अटेंड किए होंगे तो ये वाला बात एकदम सीधे आपको याद आ जाएगा कि सर एक एक पॉइंट को समझा रहे थे कि हाँ भाई, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम, माध्यम में जाती है, या इसको उल्टा करके क्वेश्चन पूछ देगा कि जब प्रकाश का अपवर्तन होता है तो क्या होता है। तो जब प्रकाश का अपवर्तन होता है तो आवृत्ति नहीं बदलती है। समझ आया? समझ आया बच्चों? बहुत बढ़िया, एकदम सही बात है, very good Munna. Next question, आवृत, आवर्तित किरण, अपवर्तित, सॉरी, अपवर्तित किरण की जो तीव्रता होती है या आयाम, या अपवर्तित किरण की तीव्रता या आयाम से कम होती है। जो अपवर्तित किरण है यानी ये वाली किरण, अपवर्तित किरण, इस वाले किरण की जो तीव्रता और आयाम होगी वो क्या होगी, आपतित किरण की तीव्रता और आयाम से कम होगी। ये पॉइंट आप याद रखेंगे, क्योंकि देखिए आपतित किरण को अगर आप देखेंगे तो स्टार्टिंग में आ रही है, उसको कोई झेलना नहीं पड़ रहा है कोई भी चीज, ये इसी माध्यम से आ रही है। तो जब विरल माध्यम से ही आएगी तो इसकी तीव्रता और आयाम दोनों ज़्यादा होगा, और जैसे ही इसमें एंट्री करेगी तो उसका मार्ग विचलित होगा, उसको तरह तरह की समस्या किरणों को झेलना पड़ेगा, तो इसलिए इसकी तीव्रता और आयाम दोनों घट जाता है। ठीक बात है। यहाँ से एक और पॉइंट मिलेगा कि विरल माध्यम में प्रकाश की किरण तथा अभिलंब के बीच बना कोण सघन माध्यम में प्रकाश की किरण तथा अभिलंब के बीच की बने कोण से अधिक होता है। जो विरल माध्यम में अभिलंब और प्रकाश की किरण के साथ बना कोण होगा वो सघन माध्यम से हमेशा हमेशा क्या होगा, अधिक होगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको आपको याद रखना है। क्वेश्चन यहीं से बनेंगे बच्चों। अब हमारा लास्ट कुछ पॉइंट है, लास्ट कुछ टॉपिक्स है जिनको आपको अच्छे तरीके से समझ लेना है। ये समझ गए तो फिर आपका पूरा चैप्टर यही है। ठीक है, प्रकाश का अपवर्तन में एटलीस्ट इतने ही टॉपिक आपको पढ़ने हैं और ये टॉपिक्स अगर आपको समझ आ गए तो इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ वो सभी आप सॉल्व कर जाएंगे। तो क्या है भाई, पहला आपका टॉपिक है अपवर्तन के उदाहरण क्या है। चार ऑप्शन दे देगा बच्चों कि निम्नलिखित में से अपवर्तन के उदाहरण कौन से हैं। अगर आपको याद नहीं रहेगा, अगर आप रोशन सर के लेक्चर्स को या खुद से नहीं पढ़े होंगे तो कैसे काम चलेगा, तो आपको पढ़ना पड़ेगा। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि जितने लेक्चर्स हैं सब देखिए, इतने आसान भाषा में बहुत ही कम लोग बताते हैं आपको। तो देखिए, रात्रि में तारों का टिमटिमाना, रात को जब देखते हैं ना, जब रजाई में सोए रहते हैं और ऊपर देखते हैं कि अरे ये टिमटिम टिमटिम क्या कर रहा है भाई, कुछ आ रहा है क्या हमारी तरफ, और डर के मारे कंबल में घुस जाते हैं। गर्मी के दिन में भी पसीना पसीना मुंह हो जाता है, लेकिन डर के मारे मुंह ढक लेते हैं। लेकिन वो क्या होता है बच्चों, वो टिमटिमाना होता है। और वो टिमटिमाता क्यों है भाई तारा? क्या सच में तारा टिमटिमाता है? नहीं, ये एक घटना है पूर्ण प्रकाश के अपवर्तन का। होता क्या है ना कि हमारे वायुमंडल में बहुत सारी परतें हैं। जैसे देखिए, ये हमारा पृथ्वी है और ये वायुमंडल है, इसमें बहुत सारी परतें हैं, गैसों की परतें हैं। अब जैसे ही स्टार से, इस तारे से प्रकाश की किरणें आती हैं तो हर माध्यम में जो प्रकाश है वो अपवर्तित होता रहता है। हर माध्यम में क्या हो जाएगा, अपवर्तित हो जाएगा, कभी इधर कभी इधर कभी इधर कभी इधर कभी इधर कभी इधर। तो इस स्थिति में अपवर्तन के कारण उसकी तीव्रता कभी बढ़ती हुई नजर आएगी, कभी घटती हुई नजर आएगी। ठीक है, तो जब अपवर्तन ज़्यादा नहीं होगा तो आपको ज़्यादा तीव्र दिखेगा, यानी ज़्यादा चमकीला दिखेगा वो तारा, और जब अपवर्तन ज़्यादा होगा तो कम चमकीला दिखेगा। ठीक है, तो ऐसी स्थिति में हमें लगता है क्या, हम जब छत पे सोए रहते हैं अपने मकान के, हैं भाई, तो हमको याद दिखता है अरे भूत, भूत आ गया भाई भागो। तो ऐसी स्थिति में वो भूत नहीं है बच्चों, वो तारे का टिमटिमाना है। सही बात है, बिल्कुल सही बात है सर। तो तारे का जो टिमटिमाना है ये भी प्रकाश के अपवर्तन का उदाहरण है। सूर्य का वास्तविक सूर्योदय से कुछ मिनट पूर्व एवं वास्तविक सूर्यास्त के कुछ कुछ मिनट पश्चात तक दिखाई दे रहा। देखिए, सूर्योदय होता है बच्चों, सूर्योदय होता है तो सूर्योदय से कुछ मिनट पहले ही हमें सूर्य दिखाई देने लगता है, और सूर्यास्त के होने के पश्चात भी कुछ मिनट तक हमें सूर्य दिखाई देता है। तो ये प्रकाश के अपवर्तन के कारण संभव है, क्योंकि किरणें अपवर्तित होकर अपना डायरेक्शन चेंज कर देती हैं, अपनी दिशा बदल देती हैं, तो वो हमें बाद तक दिखाई देता है। और जल में डूबी हुई पेंसिल का मुड़ा होना, अगर आप शीशे के ग्लास में जल भरेंगे और इसमें एक पेंसिल डुबोएंगे तो आपको ऐसे पेंसिल दिखेगी आपकी।
आपको लगेगा अरे ये टेढ़ी कैसे हो गई, अभी पाँच रुपए का नया खरीद के लाया और ये टेढ़ी हो गई। पकड़ो दुकानदार को, दुकानदार के पास जाएंगे तो वो दिखेगा कि अरे ये तो अभी सीधी सीधी हो गई है भाई। तो दुकानदार अगर सही मिल गया तो तो ठीक है, वरना दौड़ा के मारेगा आपको। तो इसलिए ये घटना से बचे रहिएगा। ये क्या है? अपवर्तन की घटना। अपवर्तन, प्रकाश के अपवर्तन के कारण क्या होता है, ये वायु वाला माध्यम है और ये कांच के अंदर जल है, तो जल है तो दो माध्यम हो गया। दो माध्यम में जब प्रकाश की किरणें जाएंगी तो ऐसी स्थिति में वो उल्टा दिखाई देगा आपको, वो टूटा हुआ दिखाई देगा, मुड़ा हुआ दिखाई देगा। एक चीज़ और समझना ज़रूरी है बच्चों, वो है क्रांतिक कोण, क्योंकि इससे क्वेश्चंस काफ़ी पूछे जाते हैं, और पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना। ये तीनों चित्र बच्चों अगर आप देख लिए, ये तीनों चित्र अगर आपने देख लिया तो डेफिनेटली है कि आप इस क्वेश्चन को समझ जाएंगे। जूम हो जाएगा? नहीं हो पाएगा, क्या मतलब मेरे साथ बेईमानी होता है। इस तीनों चित्र को आप ध्यान से एक बार देख लीजिए, मैं साइड हो जाता हूं। देखिए तीनों चित्र को देख लिया बच्चों, ओके। देखिए होता क्या है कि जब कोई प्रकाश की किरण, पहले चित्र पे ध्यान दीजिए, जब कोई प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम से, सॉरी यहां से देखिए ऐसा डायग्राम चित्र आपको ऐसा दिखाई दे रहा है, ऐसा तीर ऐसा है, तीर ऐसा मतलब नीचे से ऊपर की तरफ किरणें आ रही है। तो जब कोई प्रकाश की किरण सघन माध्यम से, ये देखिए माध्यम टू सघन दिखा है, तो सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो वो अपने अभिलंब से दूर हट जाती है, ठीक है, दूर हट जाती है। तो ऐसी स्थिति में अगर हम इस आपतन कोण को इतना बढ़ाएं कि ये दूर हटते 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 इस वैल्यू को, इस आपतन कोण को अगर हम बढ़ाएं तो ये वाली किरण बढ़ते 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 इस पे आ जाएगी, इस अक्ष पे। तो इस अक्ष पे आ जाएगी तो अभिलंब के साथ कितने डिग्री का कोण बना देगी, 90 डिग्री का। तो क्वेश्चन में हम ये कहेंगे कि जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो अभिलंब की ओर, अभिलंब से दूर हट जाती है। यदि आपतन कोण का मान इतना बढ़ाएं कि अपवर्तित किरण 90 डिग्री हो जाए, यदि आपतन कोण का मान इतना बढ़ाएं कि अपवर्तन कोण का मान यानी आर का मान 90 डिग्री हो जाए। आर क्या होता है बच्चों? अभिलंब और अपवर्तित किरण के बीच का कोण। तो यदि हम आई का मान यहां पे इतना बढ़ा दें कि अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो जाए, तो ऐसी स्थिति में उस आई के मान को हम क्रांतिक कोण कहते हैं। यानी उस आपतन कोण को, उस आपतन कोण को हम क्रांतिक कोण कहते हैं जिस आपतन कोण पर आर का मान क्या हो जाए, 90 डिग्री हो जाए। इससे सिंपल कोई नहीं बताएगा, याद रख लीजिएगा बच्चों।
भाई मैंने क्या कहा पहले आपको, चित्र देखिए, आपने देखा चित्र। मैंने कहा कि जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो अभिलंब से दूर हट जाती है, आपने ये बात स्वीकार लिया। अब मैंने कहा कि इस आपतन कोण के मान को इतना बढ़ा दें कि ये जो दूर हट रही है वो इतना दूर हट जाए कि अपवर्तन कोण 90 डिग्री हो जाए। तो इस, इस आपतन कोण पर, जिस आपतन कोण पर अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो जाए, हो, हो गया है, उसी आपतन कोण को हम क्या नाम देते हैं, क्रांतिक कोण नाम देते हैं। और एक चीज बच्चों और आपको समझनी है कि अब इतना बढ़ा दिया कि अपवर्तन कोण 90 डिग्री हो गया, ठीक है, तो ऐसी स्थिति में उस आपतन कोण को क्रांतिक कोण कहते हैं। लेकिन वैज्ञानिकों ने यह सोचा कि और बढ़ा के देखते हैं कि अब क्या होता है। तो वैज्ञानिकों ने जब आई का मान और बढ़ाया, यानी आई का मान ग्रेटर देन कर दिया सी से, यानी सी क्रांतिक कोण से अधिक हो जाए, यदि आई का मान और अधिक बढ़ाया जाए, यानी I is greater than C हो, तो जितनी प्रकाश की किरणें हैं वो सभी उसी माध्यम में वापस लौट जाती है जिस माध्यम से वो जा रही है। और जब सारी किरणें उसी माध्यम में वापस लौट जाएगी तो इसी घटना को हम कहते हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन। और क्या है पूर्ण आंतरिक परावर्तन? पूर्ण मतलब सभी, आंतरिक मतलब अंदर वाला, और परावर्तन मतलब किरणें टकराकर वापस आ जाएगी। तो ऐसा आपतन कोण, जिस आपतन कोण के लिए, मतलब यदि आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से ज्यादा हो जाता है तो सभी किरणें टकराने के पश्चात उसी माध्यम में वापस लौट आती हैं। इस घटना को हम पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। ये बहुत ही स्पेशल घटना है। इस घटना का उदाहरण हम देखेंगे, अनुप्रयोग देखेंगे। जैसे उदाहरण बच्चों, कांच में परी दरारें का चमकना। आप देखे होंगे जब भी आपके पास शीशा होगा और चमक गया होगा या टूट गया होगा तो बहुत साइन करता है। इनफैक्ट आप देखे होंगे बच्चों क्या, गाड़ियों पर जब आप देखते होंगे कि किसी गाड़ी का शीशा टूटा हुआ है और वो रोड पे चल रही है तो वो बहुत तेज चमकता है उसका, ठीक है। तो वो क्यों चमकता है? क्योंकि उसमें प्रकाश की किरणें प्रवेश करती है तो बार-बार परावर्तित होती हैं और उसी माध्यम में परावर्तित हो जाती हैं जहां से किरण आई है। वायु से किरण आ रही है, वायु में ही परावर्तित हो गई, तो बहुत सारी चमकदार वो दिखाई देती है। इसके अलावा हीरे में भी पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना देखने को मिलता है, इसलिए हीरा बहुत ज़्यादा चमकदार दिखाई देता है। हीरा का छोटा सा भी हिस्सा होगा तो बहुत ज़्यादा चमकेगा, है ना। इसीलिए बचपन में क्या कहते हैं, बचपन में अगर आप पाउडर या क्रीम लगा लिए, अरे ये तो हीरा जैसा चमक रहा है भाई, हाँ क्या गड़बड़ वाली बात है, क्या लगाए हो? तो आप कहेंगे अरे नहीं कुछ नहीं लगाए हैं, मैं तो बचपन से ही गोरा हूँ, हैं। <laughs> तो ये वाली बात हो जाती है, समझ रहे बात।
तो वही हीरा है, हीरा वाला बात है। तो हीरा का चमकदार दिखाई देना क्या है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना है। जल में परखनली का चमकार, चमक, चमकीला दिखाई देना। केमिस्ट्री में एक टेस्ट ट्यूब होता है इस तरीके का, और उस अगर टेस्ट ट्यूब को जल में आप रखते हैं तो ये टेस्ट ट्यूब बहुत ज़्यादा चमकदार दिखाई देता है। तो इसके पीछे का भी कारण क्या है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन। टेस्ट ट्यूब के नलियों से प्रकाश का बार बार परावर्तन होता है और जिसके कारण ये चमकदार दिखाई देती है। रेगिस्तान में मरीचिका का दिखाई देना, मरीचिका एक घटना होती है जिसमें रेगिस्तान में क्या होता है कि बहुत दूर स्थित कोई भी चीज़ उल्टा दिखाई देने लगता है, ऐसा लगता है कि वो उसकी परछाई पानी में पड़ रही है, तो उसी को मरीचिका कहा जाता है, लेकिन वो वास्तविक घटना नहीं है, ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण दिखाई देता है। ठंडे देशों में मरीचिका का दिखाई देना, तो ये भी जो है वो पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना है। एक और टॉपिक है जिससे क्वेश्चन काफ़ी पूछा जा रहा है आपके एग्जाम में, वो है प्रकाशिक तंतु। प्रकाशिक तंतु क्या होता है एक बार अच्छे तरीके से समझ लीजिए। देखिए, एक ऐसी डिवाइस, एक ऐसा एक तरीके से कहें कि समायोजन जिसमें पूर्ण आंतरिक परावर्तन बहुत ही ज़्यादा होता है, ठीक है। यह पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना पर आधारित एक युक्ति है, एक डिवाइस है, जिसकी सहायता से प्रकाश सिग्नलों को बिना ऊर्जा के हानि हुए प्रेषित किया जाता है, यानी भेजा जाता है। और ये एक पतला बेलनाकार तार होती है, इस तरीके की तार होती है, और इसी तार में अगर प्रकाश किरणों को भेजा जाता है तो वो किरणें बार-बार एक दूसरे से टकराती हैं और टकराने के बाद बहुत ही तेज तीव्रता के साथ बाहर निकलती हैं, ठीक है। ये जो, ये जो, ये जो आपको दिख रही है <clears throat> बेलनाकार पतला तार, इस तार का व्यास 0.1 मिलीमीटर होता है। आप समझ जाइए कि कितना। आप मेले में बच्चों इस तरीके का एक यंत्र देखे हैं। मैं बचपन में जब मेला जाता था तो इस तरीके का बहुत सारा यंत्र, मतलब एक तरह खिलौना था। इसका ये जो लास्ट वाला हिस्सा है ये बहुत चमकता है। तो ये जो पत, ओहो कहाँ गया भाई, सारा मूड खराब कर दिया, पकड़ो, सारा मूड खराब कर दिया। We are having trouble getting your page back. क्यों भाई, गलत बात है कि नहीं? ये ये तो गलत बात है भाई, हमारे साथ ऐसा करते हो पाप पड़ेगा पावर पॉइंट वालों। हम्म, चलिए यहाँ पे थे हम लोग बच्चों, तो मैं ये बता रहा था आपको, मैं आपको क्या बता रहा था, मैं आपको ये बता रहा था कि ये जो खिलौना होता है इस तरीके का, इसमें जो ये जितने भी तार होते हैं ये सभी एक प्रकाशिक तंतु का कार्य करते हैं और इसमें प्रकाश का नीचे से प्रकाश भेजा जाता है तो प्रकाश का बार बार अपवर्तन होता है, जिसके कारण क्या होता है, ये बहुत चमकीला दिखाई देती है। तो जितनी भी चीज़ें हैं उसको याद रखिएगा, जो मैंने बताया उसको याद रखिएगा, ठीक है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन होने पर क्या नहीं होता है, क्वेश्चन में पूछ देगा। तो जब सारी किरणें उसी माध्यम में आ जा रही हैं जिधर से गई हैं, तो अपवर्तन का चांस ही नहीं है। अपवर्तन तो तब होता है ना बच्चों जब यहां से इधर जाती कोई प्रकाश की किरण, यानी कि विरल माध्यम में जाती, लेकिन सारी किरणें इधर ही आ जा रही हैं, तो ऐसी स्थिति में परा, पूर्ण आंतरिक परावर्तन में अपवर्तन की घटना नहीं देखने को मिलती है। ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। बहुत बढ़िया। अब क्वेश्चन आंसर की तरफ चलें बच्चों, क्योंकि ये चैप्टर में तो इतने ही टॉपिक्स थे जो मैंने आपको समझा दिए और उम्मीद नहीं, पूरा विश्वास है कि आपको ये सभी टॉपिक्स अच्छे से समझ आ गए होंगे। क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि कितने बच्चे कैसे क्वेश्चंस को करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पे है। एक प्रकाश किरण एन अपवर्तनांक के माध्यम में प्रवेश करती है, अपवर्तन कोण का मान आपतन कोण का आधा रह जाता है। तो ऐसी स्थिति में अपवर्तन कोण, अपवर्तन नहीं, यहां आपतन होना चाहिए बच्चों, आपतन क्या भाई, ऐसी स्थिति में आपतन हद हो गई, आपतन कोण का मान बताइए, आपतन कोण का मान बताइए, जल्दी बताइए। ये क्वेश्चन बच्चों कब पूछा गया है? 2020 में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उम्मीद है कि आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर जाएंगे। करके बताइए आंसर क्या आ रहा है। इस क्वेश्चन का आंसर कौन देगा, देखना दिलचस्प होगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है बच्चों। जितनी जल्दी इस क्वेश्चन का आंसर देंगे उतना ही मजा आएगा। देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन, अगर हम इसको ऊपर से ही सॉल्व करते आए तो देखिए स्नेल के नियम से, यानी प्रकाश के अपवर्तन के दूसरे नियम से, स्नेल के नियम से बच्चों आप क्या जानते हैं, स्नेल के नियम से आप जानते हैं n बराबर साइन आई बटा साइन आर, साइन आई बटा साइन आर. स्नेल के नियम से आप क्या जानते हैं, साइन आई बटा साइन आर. अब क्वेश्चन में आप देखिए कि क्वेश्चन में क्या कह रहा है, तो क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे तो कह रहा है कि अपवर्तन कोण का मान आपतन कोण का आधा रह जाता है, यानी आर बराबर आई बटा दो। यदि अपवर्तन आपतन कोण आई है तो ऐसी स्थिति में अपवर्तन कोण आर का मान आपतन कोण का आधा रह जाता है। तो अब इस वैल्यू को पुट करिए इसमें, जैसे ही पुट करेंगे तो एन बराबर क्या हो जाएगा, साइन आई और बटे में साइन आई की आर की जगह पे क्या लिखेंगे, आई बटा दो। यहां से देखना दिलचस्प होगा बच्चों, साइन आई को आप क्या लिख सकते हैं, तो यहां से अब यहां पे चलिए आप साइन आई को आप क्या लिख सकते हैं बच्चों, साइन आई को लिख सकते हैं two sine i by two और into cos i by two. जो मैथ के बच्चे होंगे वो अच्छे तरीके से समझ गए होंगे कि मैंने क्या किया। देखिए साइन ए को, साइन टू थीटा को तो आप जानते हैं कि two sine theta into cos theta होता है, लेकिन साइन थीटा की वैल्यू अगर निकालेंगे तो two sine theta by two into cos theta by two लिखना पड़ेगा। इसी तरीके से साइन आई को हमने two sine i by two into cos i by two हमने लिख दिया और इंटू साइन आई और बटे में साइन आई बाई टू लिख दिया। अब बच्चों अगर आप देखेंगे तो साइन आई बाई टू से साइन आई बाई टू कट गया, तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो क्या हो गया, एन बराबर two cos i by two. तो अगर हम यहाँ पे निकालें कॉस आई बाई टू के वैल्यू को, ये हो जाएगा एन बाई टू। तो अगर आई बाई टू की वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगा cos inverse n by two. तो अगर यहाँ से आई की वैल्यू निकालेंगे बच्चों तो ये क्या हो जाएगा, two cos inverse n by two, two cos inverse n by two आपका बिल्कुल करेक्ट यहाँ से निकल के आ रहा है। आई बराबर क्या हो जाएगा, two cos inverse n by two. कोई ऑप्शन है क्या दिख रहा, देखिए तो आई बराबर two cos inverse n by two, बिल्कुल सही बात है भाई, option number D is the right answer. तो आपतन कोण का मान यहाँ पे आके निकल गया है आपका। समझ आ गया, समझ आ गया बच्चों, बहुत बढ़िया। या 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 एक चीज और याद रखेंगे, अगर अपवर्तन कोण ही कह रहा है तो अपवर्तन कोण का भी मान आप निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आपने आपतन कोण का मान निकाल लिया, चलिए अपवर्तन कोण ही हम मान लेते हैं कि यहाँ पे आपतन ने पूछ के अपवर्तन कोण ही पूछ रहा है, तो आप जानते हैं कि अपवर्तन कोण बराबर क्या है। देखिए क्वेश्चन समझने में कोई दिक्कत थोड़ी हुई थी, तो are is equals to क्या है, आई बटा दो है। आई की वैल्यू अब रखिए आप, तो आई की वैल्यू आपका आ गया two cos inverse n by two और बटे में टू, टू से टू कट गया तो cos inverse n by two आ गया। Cos inverse n by two option number B है, option number B is the right answer. ठीक है, ये है तरीका क्वेश्चन सॉल्व करने का। कोई दिक्कत हुई आपको? कोई दिक्कत नहीं हुई। अगर आपतन कोण भी पूछे तो भी निकाल सकते हैं, अपवर्तन कोण भी पूछे तो भी निकाल सकते हैं, बिना किसी हेजिटेशन के, बिना किसी दिक्कत, बिना किसी प्रॉब्लम के। समझ आ रही है बात? बहुत बढ़िया।
देखिए यही चाहिए कि समझ आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे गया, ये लीजिए। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है कि वायु के सापेक्ष जल और कांच के अपवर्तनांक क्रमशः चार बटा तीन और पांच बटा तीन है। कांच का जल के सापेक्ष अपवर्तनांक कितना होगा? 2017 में क्वेश्चन पूछा गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बताइए आंसर, आंसर जल्दी से, जितनी जल्दी से आंसर आएगा उतना ही ज्यादा अच्छा रहेगा। वायु के सापेक्ष जल और कांच के अपवर्तनांक दिया गया है, तो ए एन जी यानी वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक और ए एन डब्ल्यू मतलब वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक कितना कितना दिया गया है? तो चार बटा तीन, तीन और पाँच बटा तीन, तो चार बटा तीन और पाँच बटा तीन हमने दे दिया यहाँ पे। कांच का जल के सापेक्ष अपवर्तनांक बताइए, कांच का यानी जी एन डब्ल्यू, कांच का जल के सापेक्ष अपवर्तनांक क्या होगा, जी एन डब्ल्यू का मान क्या होगा, ये आपको बताना है। आ, कि कुछ गड़बड़ हो रहा है। कांच का जल के सापेक्ष यानी जल के सापेक्ष कांच का डब्ल्यू एन जी होगा, जी एन डब्ल्यू क्या होगा, डब्ल्यू एन जी। देखिए पढ़ने में दिक्कत होगी तो दिक्कत हो जाएगी बच्चों, तो जी डब्ल्यू एन जी होगा जल के सापेक्ष और किसका अपवर्तनांक, कांच का। जल के सापेक्ष अपवर्तनांक और किसका, कांच का, तो डब्ल्यू एन जी बराबर निकालना है। एक फॉर्मूला होता है बच्चों, डब्ल्यू एन जी बराबर जो लास्ट में है उसको ऊपर लिखेंगे, तो ए एन जी ऊपर और ए एन डब्ल्यू नीचे। अब आप रखिए वैल्यू को, तो डब्ल्यू एन जी बराबर ए एन जी की वैल्यू कितनी दी गई है, चार बटा तीन और बटे में पाँच बटा तीन। अब अगर आप देखेंगे बच्चों तो इस तीन से ये तीन कट गया तो चार बटा पाँच इसका करेक्ट जवाब आ गया। तो अपवर्तनांक कितना आ गया, चार बटा पाँच, option number B is the right answer. देख रहे हैं बच्चों कैसे सॉल्व हो रहा है क्वेश्चन, बिल्कुल आसान है। 2017 में भी पूछा गया है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे गया, ये लीजिए अब क्वेश्चन सॉल्व करिए। 2017 और 2014, ये देखिए दो साल पूछा गया क्वेश्चन है, 2017 में भी 14 में भी। आंसर सबका आना चाहिए, आंसर सबका आना चाहिए। बहुत बढ़िया। अब इस क्वेश्चन को अगर आप देखेंगे तो प्रकाश की कोई किरण कांच से जल में संचरित होती है, ठीक है, क्रांतिक कोण का मान कितना होगा? तो कांच से संचरित होती है यानी वायु से कांच में मान लेते हैं, तो वायु से कांच में यानी ए एन जी की वैल्यू कितनी दी गई है, तीन बटा दो, और जल में जा रही है यानी वायु से जल में ए एन डब्ल्यू मान लेते हैं तो वो कितना है, चार बटा तीन है। तो डब्ल्यू एन जी जल के सापेक्ष कांच का आप देख लीजिए अपवर्तनांक, ठीक है, क्योंकि जल और कांच हो रहा है तो इसका मतलब जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक निकाल लीजिए। तो ये तो प्रीवियस क्वेश्चन से आप जानते हैं ए एन जी और ए एन डब्ल्यू कर देंगे। तो ए एन जी का मान कितना है? तीन बटा दो। ए एन डब्ल्यू का मान चार बटा तीन, तीन तरीके नौ बटा आठ हो गया, नौ बटा आठ हो गया, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्रांतिक कोण का मान निकालना है, इसका मान तो आप जानते हैं साइन सी बराबर कितना होता है, एक बटा एन, और एन क्या है यहाँ पे, अपवर्तनांक क्या है, जल के सापेक्ष कांच का, डब्ल्यू एन जी। तो यहाँ पे एक बटा डब्ल्यू एन जी का मान कितना है, नौ बटा आठ, तो ये आठ ऊपर जाएगा तो ये कितना हो गया, आठ बटा नौ, आठ बटा नौ हो गया। तो सी बराबर कितना हो जाएगा, साइन इनवर्स आठ बटा नौ। कोई ऑप्शन है क्या ऐसा, देखिए तो एक बार देखिए, अगर होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो भी ठीक है। साइन इनवर्स, अरे वाह, option number C is the right answer. मेहनत करने वालों की बच्चों कभी हार नहीं होती है, तो इसलिए मेहनत करना सीखिए, ट्राई करिए, क्या पता सॉल्व हो जाए क्वेश्चन। नहीं होगी तो आपको गलतियां पकड़ आएंगी कि कहाँ गलती कर रहे थे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे गया, ये लीजिए अब। और जो क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है उसको करने की भी कोशिश करिए। ये देखिए, ये दो साल क्वेश्चन पूछा गया है आपके एग्जाम में, 2015 में भी और 17 में भी। क्या पूछा गया है क्वेश्चन में भाई, कि किसी माध्यम से निर्वात में पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए क्रांतिक कोण 30 डिग्री है, तो माध्यम में प्रकाश का वेग कितना होगा। क्रांतिक कोण का मान 30 डिग्री है, माध्यम में प्रकाश का वेग पूछ रहा है। लगाइए दिमाग, हाँ निकल जाएगा, निकल जाएगा बच्चों, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे निकल जाएगा। अभी जो मैंने आपको थ्योरी पढ़ाया है उसी थ्योरी में मैं बता रहा था आपको कि क्रांतिक कोण और वेग में क्या रिलेशन होता है, और वो बताया है। अगर आप उस चीज़ को ध्यान देंगे तो आंसर आ जाएगा। बताइए, बताइए जल्दी से। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान देंगे तो एक क्वेश्चन, एक मतलब मैंने फॉर्मूला बताया था, साइन सी बराबर वी वन बटा वी टू है भाई, बिल्कुल सही बात है सर। और वी वन बटा वी टू मैंने बताया था, और वी टू क्या है, प्रकाश की चाल, और वी वन क्या है, माध्यम में चाल। तो वी वन बराबर क्या हो जाएगा, वी टू साइन सी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वी वन बराबर तीन गुणे दस की घात आठ और इंटू साइन सी का मान कितना है, तीस डिग्री। तो साइन तीस डिग्री यहाँ पे लिख देंगे। साइन तीस का मान एक बटा दो होता है, एक बटा दो करेंगे तो तीन बटा दो हो जाएगा, तीन बटा दो मतलब एक दशमलव पाँच गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। कोई है क्या ऑप्शन में, मीटर प्रति सेकंड? बिल्कुल सही आ गया ऑप्शन। ऑप्शन क्या है भाई, Option number B is the right answer. देख सकते हैं बच्चों एकदम सेम, आपको अगर आप ध्यान देंगे तो एकदम सेम फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, अगर आपको याद हो तो। नहीं याद हो तो, तो कोई बात ही नहीं है, याद होगा तो एकदम डेफिनेटली आपको समझ आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे गया, ये लीजिए। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए। किसी सघन माध्यम में, एक मिनट, क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों कि किसी सघन माध्यम में क्रांतिक कोण को निम्नलिखित से व्यक्त किया जाता है, थीटा सी बराबर टेन इनवर्स तीन बटा चार। तो सघन माध्यम का अपवर्तनांक विरल माध्यम के सापेक्ष कितना होगा? 2019 में क्वेश्चन पूछा गया है, बताइए। क्रांतिक कोण को थीटा सी से प्रदर्शित किया गया है, बताइए आंसर। आंसर बताइए बच्चों, चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे है, आंसर सबका आना चाहिए। देखिए बच्चों, थीटा सी बराबर टेन इनवर्स तीन बटा चार है, और टेन में तीन बटा चार किसका मान होता है? तो टेन इनवर्स टेन छत्तीस दशमलव आठ पाँच डिग्री का मान होता है। हालांकि ये जो वैल्यू है ये क्वेश्चन में बच्चों देना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन में सबको इतनी वैल्यू थोड़ी याद है, और मुझे लग रहा है कि क्वेश्चन में दिया हुआ होना चाहिए था, लेकिन ये किताब वाले सॉल्व करते समय जो है वो मतलब प्रिंट करते समय उसको नहीं दिया है। तो अब इससे काट देंगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी थीटा सी की, छत्तीस दशमलव आठ पाँच डिग्री। अब जब इस वैल्यू को अगर आप पुट करेंगे, आप जानते क्या हैं बच्चों, आप जानते हैं कि n बराबर होता है क्या, वन अपॉन साइन सी। अपवर्तनांक आप निकाल रहे हैं तो एक बटा साइन छत्तीस दशमलव आठ पाँच डिग्री, और छत्तीस दशमलव आठ पाँच डिग्री का वैल्यू कितना होता है, एक बटा जीरो पॉइंट सिक्स। साइन छत्तीस दशमलव आठ पाँच डिग्री का मान कितना होता है, जीरो पॉइंट सिक्स, और जीरो पॉइंट सिक्स को अगर आप सॉल्व करेंगे ऐसे तो दस हो जाएगा, दो पचे दस, दो तिहाई छः, पाँच बटा तीन, option number B is the right answer. तो ये वैल्यू दिया हुआ होना चाहिए था, लेकिन इन्होंने नहीं दिया है, तो आपको यहाँ पे इस तरीके से देना चाहिए था कि भाई टेन तीन बटा चार बराबर छत्तीस दशमलव आठ पाँच डिग्री और साइन छत्तीस दशमलव आठ पाँच डिग्री बराबर जीरो पॉइंट सिक्स।
ऐसा देना चाहिए था और दिया होगा, मुझे जहां तक लगता है पेपर में दिया होगा, लेकिन इन्होंने प्रिंट नहीं किया। सेम हाल इस क्वेश्चन के लिए भी है बच्चों। इस क्वेश्चन में भी आपको देख, देख दिखाई दे रहा है कि सघन माध्यम में क्रांतिक कोण व्यक्त किया जाता है आईसी से। तो ऐसी स्थिति में अगर इसका मान टेन इनवर्स पाँच बटा सात है तो सघन माध्यम का अपवर्तनांक विरल माध्यम के सापेक्ष आपको निकालना है। 2018 में प्रश्न पूछा गया है और इसमें भी इन्होंने वैल्यू नहीं दिया है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं वैल्यू को लिख देता हूं। मैं बच्चों वैल्यू को लिख देता हूं। टेन, टेन इनवर्स पाँच बटा सात का वैल्यू होता है पैंतीस दशमलव पाँच जीरो। टेन इनवर्स पाँच बटा सात की वैल्यू कितनी होती है बच्चों? पैंतीस दशमलव पाँच जीरो डिग्री। अब आप मुझे निकाल के बताइएगा अपवर्तनांक एन का मान। पिछला क्वेश्चन की तरह होगा सॉल्व, आंसर हमको चाहिए, आंसर हमको बच्चों चाहिए। और एक चीज़ और बता देता हूँ, एक चीज़ और बता देता हूँ कि साइन पैंतीस दशमलव पाँच डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, तो साइन पैंतीस दशमलव पाँच डिग्री की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट एट समथिंग होती है, ठीक है, एट फाइव। ये पॉइंट आपको याद रखना है, समझ आ गया? ज़ीरो पॉइंट एट फाइव होती है, <clears throat> सॉरी ज़ीरो पॉइंट फाइव एट होगा, एट फाइव मैंने लिख दिया, ज़ीरो पॉइंट फाइव एट। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिनको आपको अच्छे से तैयार रखना है। आगे चले बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये लीजिए दे रहा हूं, ये लीजिए। अब क्वेश्चन बहुत ही कमाल का है और इस टाइप का क्वेश्चन बहुत बार आता है। और जब मैं थ्योरी पढ़ा रहा था तो यहाँ पे मैं आपको ज़रूर टोकना चाहूँगा कि ये चीज़ बताया था कि एक चीज़ नहीं बदलती, और अगर आपने ध्यान दिया होगा तो बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब। जब एक वर्णीय प्रकाश निर्वात से किसी पारदर्शी माध्यम में प्रवेश करता है, जब एक वर्णीय प्रकाश निर्वात से किसी पारदर्शी माध्यम में जो है वो प्रवेश करता है, तो प्रकाश का कौन सा अभिलक्षण अपरिवर्तित रहता है, ये आपको बताना है। 2018 में क्वेश्चन पूछा गया है, जल्दी बताइए आंसर। आंसर जल्दी बताइए बच्चों, जल्दी आंसर आना चाहिए सभी का। तो बिल्कुल सही बात है, सब कुछ बदल जाता है, तीव्रता बदल जाती है, चाल बदल जाता है, तरंगदैर्ध्य बदल जाता है, लेकिन एक चीज नहीं बदलती है और वो है प्रकाश की आवृत्ति। प्रकाश के अपवर्तन की घटना में या जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो एक जो चीज़ नहीं बदलती है वो है प्रकाश की आवृत्ति, frequency of light. Next question आपके स्क्रीन पे गया बच्चों। अब क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा तभी सॉल्व हो पाएगा। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि विरल तथा सघन माध्यम में प्रकाश की चाल क्रमशः v1 और v2 हो, यानी विरल माध्यम में v1 और सघन माध्यम में v2 है, जब सघन माध्यम में क्रांतिक कोण का मान सी हो तब निम्नलिखित में से कौन सा संबंध सत्य होगा? जल्दी बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा संबंध बच्चों सत्य होगा, ये आपको जल्दी से बता देना है आंसर के रूप में। फटाफट बताइए। एकदम इसका फॉर्मूला बताया हुआ है बच्चों, फॉर्मूला बताया हुआ है तो आंसर तो आ जाना चाहिए, अभी अभी तक तो आ ही जाना चाहिए। हम्म, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। देखिए मैंने आपको क्या बताया था, क्रांतिक कोण और वेग, या आप कह सकते हैं आवृ-, आवृत्ति में क्या रिलेशन बताया था? साइन सी बराबर होता है वी वन बटा वी टू बराबर होता है एन, ठीक है। तो वी वन बराबर लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, V two sine C, simplistic solution, answer आ गया। वी वन बराबर क्या हो जाएगा, वी टू साइन सी। इस तरीके का फॉर्मूला बच्चों याद होगा तो कह तो रहा हूं कि फॉर्मूला से रिलेटेड भी कई क्वेश्चंस बनते हैं, फॉर्मूला से रिलेटेड। अब यही, यही क्वेश्चन देखिए 2016 में पूछा गया है, फॉर्मूला से रिलेटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे गया बच्चों, अब ये लीजिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक प्रकाशिक तंतु में तंतु के ऊपर लेप की गई है, तह का अपवर्तनांक होता है। जो अंदर वाला तह है तंतु का, उसका अपवर्तनांक किसके होता है, किसके बराबर, बताइए जल्दी से। सबका आंसर आना चाहिए बच्चों, बहुत बढ़िया। तो जो तह का अपवर्तनांक होता है बच्चों वो तंतु के पदार्थ से कम होता है। कितना होता है? तंतु से पदार्थ से कम होता है। अगर उस तंतु पर लेप की गई है तो तह का अपवर्तनांक तंतु के पदार्थ से क्या होता है, कम होता है। याद रखने वाली बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे गया, ये लीजिए। अब क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना जरूरी है कि प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में गमन कर रही है। प्रकाश किरण क्या कर रही है बच्चों? सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है, यानी गमन कर रही है। आपतन कोण क्रांतिक कोण के बराबर है, अतः अपवर्तन कोण का मान कितना होगा? अगर बच्चों आपने वो तीनों चित्र ध्यान से देखा होगा तो इस क्वेश्चन का सही जवाब पक्का है आपका। क्वेश्चन पढ़िए ध्यान से। यदि आपतन कोण क्रांतिक कोण के बराबर है तो अपवर्तन कोण का मान क्या होगा? चलिए एक बार चित्र मैं बना ही देता हूं आपको। एक चित्र बच्चों ऐसा था, थोड़ा सा चित्र में आप कंप्रोमाइज़ बच्चों कर लीजिएगा, क्योंकि मैं प्रोफेशनल आर्टिस्ट नहीं हूँ, तो आर्ट में मेरा जो है वो हालत ख़राब हो जाता है वैसे तो। और एक आपका है इस तरीके से ऐसे, ये प्रकाश की किरण है। जब ये सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है तो अभिलंब से दूर हट जा रही है। और ये है आपतन कोण आई, आई है, ठीक है। और जब, जब बच्चों आई बराबर सी हो जाता है, यानी आपतन कोण क्रांतिक कोण के बराबर हो जाता है, तो सारी किरणें इस अक्ष से गुजर जाती हैं, यानी कि अपवर्तन कोण का मान कितना हो जाता है, 90 डिग्री। और जब I is greater than C, यानी आपतन कोण का मान अगर क्रांतिक कोण से ज़्यादा हो जाता है, तो सभी किरणें इधर आ जाती हैं और इसी को हम कहते हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो क्वेश्चन कह रहा है कि जब आपतन कोण क्रांतिक कोण के बराबर होगा तो अपवर्तन कोण का मान क्या होगा। अपवर्तन कोण मतलब आर, आर का मान 90 डिग्री आप देख सकते हैं, दूसरा वाला यानी बी वाला चित्र आप देख सकते हैं, आई बराबर सी तो आर बराबर 90 डिग्री। तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, option number B is the right answer. देख सकते हैं बच्चों, सारा जितना भी One Shot कराया वो सभी One Shot में जितनी भी टॉपिक्स पढ़ाई सभी टॉपिक्स से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको यहाँ पे देखने को मिले। मिले कि नहीं मिले? मिले कि नहीं मिले बच्चों? मिले ना। तो इसलिए आपको One Shot पे ज़्यादा फोकस करना है। सबकी प्लेलिस्ट मैंने डलवा रखी है, आप प्लेलिस्ट में जाइए, हर चैप्टर का One Shot करिए और हर चैप्टर के माध्यम से सारी चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप सीखिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओ माय गॉड, समाप्त। यानी कि ये चैप्टर में इतना One Shot अगर आपने कर लिया है तो बेसिक्स और कुछ एडवांस लेवल की चीज़ें आपकी तैयार हो गई। अब आप हम हमारे माध्यम से cuet की जो लाइव क्लासेस चलती हैं उसमें आ सकते हैं और अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। अभी भी अगर आपका कोई One Shot बाकी है किसी चैप्टर का तो प्लेलिस्ट में जाइए और जाके देखना शुरू करिए, ताकि वो सभी One Shot करने के बाद डायरेक्ट आपकी मुलाकात हमसे लाइव क्लास में हो और हम और आप मिलके ढेर सारे क्वेश्चन सॉल्व करें और अपने इस बार cuet एग्जाम में physics डोमेन में सबसे बेहतर प्रदर्शन करें। बाकी इसी के साथ बच्चों इस वीडियो को हम एंड करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आज की मेरी क्लास आपको सबसे पसंद आई होगी। थैंक यू सो मच बच्चों for joining this amazing session. God bless you all, love you all students, take care, जय हिंद।